अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल डिजिटल मैथ्स क्लास को और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में Chapter5 Continuity and Differentiability में Exercise 5.1 को कंटिन्यू रखते हुए सबसे पहले आज हम क्वेश्चन नंबर 15 को डिस्कस करेंगे। कल हमने क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4 को डिस्कस किया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 है जो आप इजीली कर लेंगे अपने आप से, लेकिन अगर फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो पूछ लीजिएगा कमेंट बॉक्स में जाकर के, ठीक है, उस पर भी वीडियो बन जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 6 हमने जिस दिन हमने Continuity के कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया था तो उसके साथ हमने क्वेश्चन नंबर 6 को भी डिस्कस किया था, ठीक है। बाकी उसके बाद के जो क्वेश्चन है 7, 8, 9, 10, 11, 12, ये क्वेश्चन नंबर 6 जैसे ही है, और लेकिन फिर भी अगर उसमें कोई दिक्कत होती है तो आप पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, अभी मैं आपके साथ क्वेश्चन नंबर 15 डिस्कस कर रहा हूँ, इसके बाद 14 को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जब आपको 14 अगर 15 समझ आ जाएगा तो क्वेश्चन नंबर 13 को भी आप ईजिली खुद कर लेंगे, लेकिन अगर फिर भी कोई दिक्कत होती है तो पूछ लीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 15 को, ठीक है। तो यहाँ पे हमें फंक्शन गिवन है एफ ऑफ एक्स, और यहाँ पे फंक्शन यहाँ पे तीन तरीके से डिफाइंड है। F of x is equal to two x if x less than zero, f of x is equal to zero if x greater than equal to zero and less than equal to 1, and f of x is equal to 4x if x greater than 1। तो यहाँ पे फंक्शन यहाँ पे तीन तरीके से डिफाइंड है। जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए f of x two x के बराबर है, जीरो और 1 के बीच के रियल, रियल नंबर और 0 1 भी इसमें इंक्लूड है के लिए एफ ऑफ एक्स 0 के बराबर है, और 1 से बड़े रियल नंबर के लिए f of x four x के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे फंक्शन एफ ऑफ एक्स, अ, तीन तरीके से डिफाइंड है और यहाँ पे हमें इसकी Continuity को डिस्कस करना है, यहाँ पे इसके सांतत्यता पर विचार करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो, अ, एफ ऑफ एक्स 0 से छोटे रियल नंबर के लिए डिफाइंड है, 0 और 1 के बीच के रियल नंबर्स के लिए डिफाइंड है, और 1 से बड़े जितने भी रियल नंबर्स हैं सबके लिए डिफाइंड है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो हमें फंक्शन दिया हुआ है ये सारे रियल नंबर्स के लिए डिफाइंड है, तो इसका जो डोमेन है वो set of all real numbers है, ठीक है। तो Continuity डिस्कस करनी है। सबसे पहले हम इसकी Continuity को डिस्कस करेंगे 0 और 1 पे, क्योंकि 0 और 1 पे इसके डिसकंटिन्यूस होने की संभावना ज़्यादा है, ठीक है। जीरो वन पे इसके डिसकॉन्टिन्यूस होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि जीरो और वन पर फंक्शन अलग अलग तरीके से बिहेव कर रहा है। कैसे? जीरो से छोटे रियल नंबर्स के लिए f of x equal to है टू एक्स और जीरो से बड़े रियल नंबर्स के लिए f of x equal to है जीरो। तो जीरो से पहले function f of x two x के इक्वल है और जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए एफ ऑफ एक्स जीरो के इक्वल है, ठीक है। तो क्योंकि जीरो से पहले फंक्शन कुछ और है, जीरो के बाद कुछ और है, तो जीरो पे डिसकॉन्टिन्यूस हो सकता है। तो पहले यहाँ पे हम जीरो पे चेक कर लेते हैं। At x equal to zero, left hand side limit, limit x tends to zero negative f of x, limit x tends to zero negative का मतलब है जीरो से थोड़ा कम, ठीक है। जीरो से थोड़ा कम का मतलब है कि लेस देन जीरो, और लेस देन जीरो के लिए f of x equal to है टू एक्स, ठीक है, equal to limit zero minus का मतलब है जीरो से थोड़ा कम। सपोज ये जीरो माइनस एच है और एच, एच बहुत छोटी वैल्यू होती है, ठीक है, एच बहुत छोटा होता है, वेरी वेरी स्मॉल होता है, क्लोज टू जीरो होता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे क्या होगा, limit h tends to zero और x की जगह पे लिख देंगे जीरो माइनस एच, ठीक है। अब यहाँ पे h की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, two zero minus zero equal to zero, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड लिमिट जीरो आई है। अब राइट हैंड साइड लिमिट निकाल लेते हैं, limit x tends to zero positive f of x equal to zero positive का मतलब है जीरो से थोड़ा ज़्यादा, इट मीन्स जीरो से बड़ा, और जीरो से बड़े रियल नंबर के लिए f of x equal to क्या है, सीधा यहाँ पे जीरो दो, ठीक है। तो राइट हैंड साइड भी जीरो आ गई है। अब फंक्शन की वैल्यू जीरो पे एफ ऑफ जीरो, तो when x equal to zero, x equal to zero, x equal to zero कहाँ पर है, ये देखो x greater than equal to zero, तो x इक्वल टू जीरो भी है यहाँ पे ना, तो x इक्वल टू जीरो के लिए f of x equal to zero है, ठीक है। तो जब आप x की जगह पे जीरो रखेंगे तो function f of x equal to zero होगा, ठीक है। तो left hand side limit, right hand side limit और जीरो पे फंक्शन की वैल्यू तीनों इक्वल है, इट मीन्स ये जीरो पे कॉन्टिन्यूस है। Since left hand side limit at zero is equal to right hand side limit at zero is equal to value of function at zero, hence given function f of x is continuous.
At x equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे हमने चेक कर लिया जीरो पे तो कॉन्टिन्यूस है। अब चेक करेंगे वन पे, क्योंकि वन से पहले फंक्शन है f of x equal to zero और वन से बड़े रियल नंबर्स के लिए f of x equal to है फोर एक्स। तो वन से पहले फंक्शन कुछ और तरीके से डिफाइंड है और वन के बाद फंक्शन अलग तरीके से डिफाइंड है, तो हो सकता है कि वन पे डिसकॉन्टिन्यूस हो। तो वन पे चेक कर लेते हैं। तो अब लिमिट Continuity चेक करते हैं at x equal to one, इस पर left hand side limit is equal to limit x tends to one negative f of x is equal to limit x tends to one negative. One negative का मतलब है वन से थोड़ा कम, और वन से लेस देन वन के लिए f of x equal to zero है। तो ये सीधा यहाँ पे आ, ये लिखने की जरूरत ही थी, सीधा जीरो लिख दिए, ठीक है। Next right hand side limit, limit x tends to one positive f of x. One positive का मतलब है वन से थोड़ा बड़ा, और वन से बड़े रियल नंबर के लिए f of x equal to four x है। तो यहाँ पे हो जाएगा limit x tends to one positive, one से बड़े रियल नंबर के लिए f of x equal to क्या है four x equal to limit four x की जगह पे लिख देंगे वन, वन पॉजिटिव का मतलब है वन से uh, थोड़ा बड़ा real number one plus h, h बहुत छोटी वैल्यू होती है, ठीक है, वेरी वेरी स्मॉल होती है, क्लोज टू जीरो। ये मैंने कल आ, के क्वेश्चन में नंबर लाइन में भी शो करके आपको बताया था, ठीक है। कल जो मैंने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड किया, फर्स्ट और थर्ड किया था, वहाँ पे आपको बताया था नंबर लाइन में शो करके, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा limit h tends to zero, h की वैल्यू यहाँ पे जीरो सब्सटीट्यूट कर दीजिए, four into one plus zero equal to four, ठीक है। तो left hand side limit zero, right hand side limit four, तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है। Left hand side limit at one not equal to right hand side limit at one, तो इसका मतलब फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है वन पे, ठीक है। Hence given function f of x is discontinuous, असतत, discontinuous At x equal to one, ठीक है। तो हमें यहाँ पे जो फंक्शन गिवन है इसकी Continuity को डिस्कस करना है। तो हमने सबसे पहले तो जीरो वन पे चेक किया, जीरो पे कॉन्टिन्यूस है और वन पे डिसकॉन्टिन्यूस है, ठीक है। और जो इसका डोमेन है वो है set of all real numbers. तो अभी तो हमने सिर्फ जीरो वन पे चेक किया है, अब हम चेक करेंगे जीरो से छोटे रियल नंबर्स के लिए, ठीक है। फिर हम चेक करेंगे जीरो और वन के बीच के रियल नंबर्स के लिए, और फिर हम चेक करेंगे वन से बड़े रियल नंबर के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए, at x equal to zero से छोटा एक रियल नंबर मैं सपोज कर रहा हूँ ए, और ये जीरो से छोटा रियल नंबर है, ठीक है। तो हम इस पर चेक कर रहे हैं, इसमें left hand side limit, limit x tends to a negative f of x. तो यहाँ पे पूरा स्टेप बाय स्टेप शो करने की होती है, सीधा डायरेक्ट लिखेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। तो ए, ए नेगेटिव ए जो है वो जीरो से छोटा रियल नंबर है, और जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए f of x equal to two x है, ठीक है। तो जब यहाँ पे एक्स की जगह पे ए माइनस एच रखेंगे, फिर एच की जगह पे जीरो आएगा, तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड लिमिट जाएगी टू ए, ठीक है। और फिर इसी तरीके से राइट हैंड साइड लिमिट के लिए ए पॉजिटिव, ए पॉजिटिव के लिए यहाँ पे आ जाएगा a plus h, limit h tends to zero, ठीक है। एच की जगह पे जीरो रखेंगे तो राइट हैंड साइड लिमिट भी टू ए आएगी। तो लेफ्ट हैंड साइड लिमिट और राइट हैंड साइड लिमिट तो इक्वल होगी ए के लिए, ठीक है, पॉइंट ए के लिए। Limit x tends to a positive f of x equal to value of function at a. तो ये हम किसके लिए चेक कर रहे हैं, जीरो से छोटा हमने कोई एक रियल नंबर सपोज किया ए, उस पर चेक कर रहे हैं। तो जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए f of x equal to two x है, तो जब यहाँ पे एक्स की जगह पे ए रखेंगे तो ये हो जाएगा f of a is equal to two a, ठीक है, इक्वल टू टू ए। तो पूरा स्टेप बाय स्टेप शो करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट लिख देना। ए पे left hand side limit is equal to a पे right hand side limit is equal to a पे फंक्शन की वैल्यू तीनों इक्वल है, तो ए से मतलब जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए फंक्शन क्या होगा, कॉन्टिन्यूस होगा। Hence given function f of x is continuous at a, और ए हमने जीरो से छोटा एक रियल नंबर सपोज किया था, ठीक है, तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है जीरो से छोटे सभी रियल नंबर्स के लिए। तो इस तरीके से गिवन फंक्शन सभी रियल नंबर्स पे, सॉरी जीरो से छोटे सभी रियल नंबर पे कॉन्टिन्यूस होगा, इस continuous is continuous at x less than zero, means zero से छोटे सभी रियल नंबर से गिवन फंक्शन कंटिन्यूस है। अब हम Continuity चेक करेंगे जीरो और वन के बीच के रियल नंबर्स पे, ठीक है। तो इसमें जीरो और वन के बीच में एक रियल नंबर सपोज कर दो, सपोज बी। तो अब हम यहाँ पे सब एक्स इक्वल टू बी, ये हमने रियल नंबर सपोज किया जीरो और वन के बीच में। तो इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है b belongs to zero comma one. ये ओपन इंटरवल है, इसका मतलब होता है जीरो और वन के बीच के रियल नंबर। तो ठीक है, तो बी इसको बिलोंग कर रहा है, तो बी हमने रियल नंबर सपोज किया जीरो और वन के बीच में, ठीक है। तो इसमें left hand side limit, limit x tends to b negative f of x, b zero one के बीच का रियल नंबर है तो f of x equal to क्या होगा, जीरो, ठीक है। और तो बी नेगेटिव के लिए एफ ऑफ एक्स जीरो। उसके बाद हम राइट हैंड साइड भी निकालेंगे, b positive, x tends to b positive, तो बी क्योंकि जीरो वन के बीच में ही है तो उसके लिए भी फंक्शन क्या होगा, एफ ऑफ एक्स जीरो, और बी पे बी जीरो वन के बीच में है तो f of b equal to zero, तो तीनों इक्वल है, इट मीन्स बी पे फंक्शन कंटिन्यूस होगा, equal to limit x tends to b positive f of x, इसके लिए भी वैल्यू इसकी जीरो होगी, equal to f of b, b zero one के बीच में है तो उसके लिए f of x equal to क्या है, जीरो, ठीक है। Hence given function is continuous, continuous at x equal to b, b, b क्या है, जीरो वन के बीच का रियल नंबर। तो बी हमने जीरो वन के बीच में एक रियल नंबर सपोज किया था, तो इसी तरीके से जीरो वन के बीच के सारे रियल नंबर के लिए फंक्शन कंटिन्यूस होगा। तो hence f of x is continuous, continuous at x zero, ठीक है। जीरो वन के बीच के सभी रियल नंबर्स के लिए फंक्शन कंटिन्यूस है। अब हम चेक करेंगे वन से बड़े रियल नंबर के लिए, ठीक है। तो उसमें हम एक रियल नंबर सपोज कर लेते हैं c at x equal to c, ठीक है। सी हमने रियल नंबर सपोज किया है वन से बड़ा, ठीक है। इसमें भी सेम वैसे ही left hand side limit, right hand side limit, left hand side limit हो जाएगी इसमें limit x tends to c negative F of x, c negative का मतलब है सी से थोड़ा सा कम, सी से थोड़ा सा कम, लेकिन वो होगा वन से ही बड़ा, ठीक है। सी हमने वन से बड़ा रियल नंबर सपोज किया है, तो सी नेगेटिव, सी से थोड़ा, सी से छोटी वैल्यू, बहुत छोटी वैल्यू होगी, लेकिन वो होगा वन से बड़ा, तो उसके लिए f of x equal to होगा फोर एक्स, ठीक है। एक्स की जगह पे आ जाएगा सी माइनस एच और h tends to zero, h की जगह पे जीरो देंगे तो ये आएगा four c, left hand side limit four c आएगी, ठीक है। इसी तरीके से right hand side limit, limit x tends to c positive, c positive का मतलब है सी से थोड़ा सा ज़्यादा, लेकिन वो वन से ही बड़ा होगा, और उसके लिए फंक्शन है f of x equal to four x, x की जगह पे आ जाएगा सी प्लस एच, एच की जगह पे ले देंगे जीरो, ठीक है। तो राइट हैंड साइड लिमिट भी फोर सी ही होगी, लेफ्ट हैंड साइड लिमिट और राइट हैंड साइड लिमिट दोनों इक्वल है, और सी पे फंक्शन की वैल्यू सी वन से बड़ा रियल नंबर हमने सपोज किया है, तो जब यहाँ पे हम एफ ऑफ सी रखेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, equal to four c, c पे फंक्शन की वैल्यू फोर सी, ठीक है। तो वन से बड़े सभी रियल नंबर के लिए फंक्शन कॉन्टिन्यूस है, ठीक है। Hence f of x is continuous at x equal to c, one से बड़ा रियल नंबर, ठीक है। सी हमने वन से बड़ा रियल नंबर सपोज किया था, तो इसी तरीके से बाकी जो वन से बड़े रियल नंबर है उन सभी के लिए फंक्शन कॉन्टिन्यूस होगा। तो we we can say f of x is continuous for all real number greater greater than one, continuous, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे इसकी Continuity डिस्कस कर ली है। <clears throat> जीरो से छोटे सभी रियल नंबर के लिए कॉन्टिन्यूस होगा, जीरो वन के बीच के रियल नंबर के लिए कॉन्टिन्यूस होगा, और वन से बड़ी सभी रियल नंबर के लिए कॉन्टिन्यूस होगा, ठीक है। जीरो पे भी कॉन्टिन्यूस आया था, वन पे डिसकॉन्टिन्यूस आया है, ठीक है। तो जब हमें Continuity पूछा जाएगा तो हम डोमेन के सभी रियल नंबर्स के लिए चेक करेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे डिसकॉन्टिन्यूटी पूछा होता, जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक पूछा है, तो हम सिर्फ जीरो और वन पे ही चेक करते, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए चेक किया, जीरो और वन के बीच के रियल नंबर के लिए चेक किया, और फिर वन से बड़े रियल, रियल नंबर के लिए चेक किया। तो अगर डिसकॉन्टिन्यूटी डिसकॉन्टिन्यूटी पूछा जाता तो हम सिर्फ जीरो वन पे ही चेक करते हैं, ठीक है। तो जब आपसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा डिस्कस द Continuity, ठीक है, सांतत्य पर विचार कीजिए, तो आपको पूरा इस तरीके से करना होगा, जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए भी, जीरो और वन के बीच के रियल नंबर के लिए भी, और वन से बड़े रियल नंबर के लिए भी, और जीरो वन पे तो हमें चेक करना ही होगा, ठीक है।
इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात है जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। अभी हमने यहाँ पे जीरो से छोटे रियल नंबर, जीरो और वन के बीच के रियल नंबर और वन से बड़े रियल नंबर के लिए हमने L H L, R H L और उस पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू तीनों को इक्वल दिखा करके कॉन्टिन्यूस वहाँ पे बताया था, ठीक है। इसको करने का एक और तरीका हो सकता है, जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए, यहीं पे दिखा देता हूँ शॉर्ट शॉर्ट में, for x less than zero, zero से छोटे रियल नंबर के लिए f of x equal to two x है, और ये कैसा फंक्शन है, ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, पॉलिनोमियल फंक्शन बहुपदीय फलन, ठीक है। तो कल जैसे मैंने आपको बताया था कि आगे हम कुछ थ्योरम को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो एक थ्योरम ये भी है कि पॉलिनोमियल फंक्शन सारे रियल नंबर पे कॉन्टिन्यूस होता है, ठीक है। तो जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए f of x equal to two x है, जो कि पॉलिनोमियल फंक्शन है, और पॉलिनोमियल फंक्शन सभी रियल नंबर पे कॉन्टिन्यूस होता है, तो इसलिए जीरो से छोटे रियल नंबर के लिए ये कॉन्टिन्यूस होगा, ठीक है। इसी तरीके से for x greater than zero less than one के लिए f of x equal to zero है, और ये कांस्टेंट फंक्शन है, कांस्टेंट फंक्शन भी सभी रियल नंबर पे कॉन्टिन्यूस होता है, तो इसलिए जीरो वन के बीच के सभी रियल नंबर के लिए फंक्शन कॉन्टिन्यूस है, ठीक है। और फिर लास्ट में for x greater than one, one से बड़े रियल नंबर के लिए f of x is equal to four x है, ये भी कैसा फंक्शन है, पॉलिनोमियल फंक्शन है भी, और पॉलिनोमियल फंक्शन क्या होता है, कॉन्टिन्यूस होता है सभी रियल नंबर पे, तो इसलिए वन से बड़े सभी रियल नंबर के लिए फंक्शन कॉन्टिन्यूस है। तो इस तरीके से भी बताया जा सकता है, ठीक है। अब डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का डी पार्ट, जो कल मैंने छोड़ दिया था आज के लिए, क्योंकि ये भी क्वेश्चन नंबर थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन जैसा ही है। तो अभी हमने क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को डिस्कस किया। अभी वैसे मैं आपके साथ फिफ्टीन के बाद फोर्टीन को डिस्कस करने वाला था, लेकिन फिफ्टीन में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया है, काफ़ी लंबी वीडियो बन गई है, और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में भी मुझे डिटेल में थोड़ा उसको डिस्कस करना है, तो उसे हम कल डिस्कस कर लेंगे। अभी क्वेश्चन नंबर थ्री का डी पार्ट देख लेते हैं। यहाँ पे ये फंक्शन हमें गिवन है f of x is equal to mod of x minus five, और यहाँ पे हमें इसकी Continuity को डिस्कस करना है, इसकी सातत्य की, इसके सातत्य पर विचार करना है, ठीक है। तो ये मॉडुलस फंक्शन है। आगे हम एक थ्योरम ये भी पढ़ेंगे कि जो मॉडुलस फंक्शन होते हैं वो सारे रियल नंबर पे कॉन्टिन्यूस होते हैं। तो वैसे तो डायरेक्टली यहाँ पे लिखा जा सकता है कि ये मॉडुलस फंक्शन है, ये मापांक फलन है, इसलिए सभी रियल नंबर पर, सभी वास्तविक बिंदु पर कॉन्टिन्यूस होगा, ठीक है। लेकिन अभी आ, हम इसको स्टेप बाय स्टेप करेंगे, ठीक है। तो पहले तो मैं मॉडुलस फंक्शन के बारे में तो मैं बताना चाहता हूँ कि जो मॉडुलस फंक्शन होता है, जैसे मोड ऑफ एक्स, इसे हम दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं।
अगर x नेगेटिव है लेस देन जीरो, अगर ये वैल्यू नेगेटिव है तो mod of x equal to होता है माइनस एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत से बच्चे कंफ्यूज जाते हैं कि यहाँ पे माइनस क्यों आया, क्योंकि मॉडुलस का मतलब तो ये होता है कि हम नेगेटिव साइन को हटा देते हैं, नेगेटिव साइन को इग्नोर करते हैं, तो यहाँ पे माइनस कैसे आ गया। तो अभी मैंने क्या कहा, एक्स कैसी वैल्यू है, लेस देन जीरो मीन्स नेगेटिव, तो ये नेगेटिव वैल्यू है और नेगेटिव से पहले जब नेगेटिव आएगा तो नेगेटिव माइनस माइनस प्लस, तो ये ओवरऑल ये पॉजिटिव ही होता है, ठीक है। जो दिखने में तुम्हें नेगेटिव लग रहा है ये पॉजिटिव है, ठीक है। आई बात समझ, एक्स लेस देन जीरो है, नेगेटिव है और नेगेटिव से पहले नेगेटिव आएगा तो ये क्या होगा, पॉजिटिव, ठीक है। और अगर x पॉजिटिव है then mod of x equal to x, ठीक है। अब यहाँ पे जो मैं फंक्शन गिवन है इस फंक्शन पे ज़रा ध्यान से देखना। अगर हम यहाँ पे फाइव रखें तो फाइव माइनस फाइव जीरो होता है, ठीक है। It means अगर यहाँ पे हम फाइव से छोटा कोई रियल नंबर रखें, सपोज फोर, अगर यहाँ पे फोर रखें तो फोर माइनस फाइव वन, ठीक है। तो it means five से छोटे रियल नंबर के लिए इसकी वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव आएगी, ठीक है। और फाइव से बड़े रियल नंबर के लिए पॉजिटिव आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे फंक्शन दो तरीके से डिफाइंड होगा, f of x is equal to mod of x minus five equal to, ठीक है। अगर यहाँ पे फाइव रखते हैं तो फाइव माइनस फाइव जीरो होता है, तो फाइव से छोटे रियल नंबर के लिए अगर x फाइव से छोटा है तो ये नेगेटिव होगा, और जब ये नेगेटिव होगा तो equal to minus x minus five in bracket x minus five, ठीक ऐसे ही जैसे मैंने आपको ये समझाया था, ठीक है। दूसरे तरीके से डिफाइन कैसे होगा, जब अगर x की वैल्यू आइदर इक्वल टू फाइव और ग्रेटर देन फाइव हो तो तब ये पॉजिटिव होगा, ठीक है। और जब ये पॉजिटिव होगा तो mod of x minus five equal to होगा x माइनस फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से मॉडुलस फंक्शन यहाँ पे दो तरीके से डिफाइंड है। हमें इसकी Continuity को डिस्कस करना है, तो सबसे पहले तो हम फाइव पे चेक करेंगे at x equal to five, ठीक है। इसमें लेफ्ट हैंड साइड लिमिट निकालेंगे, राइट हैंड साइड लिमिट निकालेंगे और वो ठीक है चेक कर लीजिएगा इक्वल आता है कि क्या आता है, और फिर फाइव पे फंक्शन की वैल्यू निकाल देंगे, ठीक है। अगर ये तीनों इक्वल हुआ तो ये कॉन्टिन्यूस होगा और अगर इक्वल ना हुआ तो डिसकॉन्टिन्यूस होगा, ठीक है। साथ ही साथ आपको फाइव से छोटे रियल नंबर भी चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो फाइव से छोटा रियल नंबर आप सपोज कर लेना ए लेस देन फाइव, इसमें left hand side limit, right hand side limit और फाइव पे फंक्शन की वैल्यू इक्वल होगी, क्योंकि अभी जैसे मैंने आपको बताया था पॉलिनोमियल फंक्शन है तो कॉन्टिन्यूस होता ही है, तो ये तो कॉन्टिन्यूस हो गई, ठीक है। और फाइव से बड़े रियल नंबर के लिए पॉइंट सपोज कर लेना बी, ठीक है। इसमें left hand side limit, right hand side limit और फाइव पे फंक्शन की वैल्यू तीनों इक्वल आएगी, क्योंकि फाइव से बड़े रियल नंबर के लिए कॉन्टिन्यूस है। कैसे पता है? क्योंकि ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, पॉलिनोमियल फंक्शन क्या होता है? कॉन्टिन्यूस होता है, ठीक है। तो पूरा जैसे अभी हमने क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को किया उस तरीके से अब इसको आप खुद कर सकते हैं। बस आपको इतना सा बताना था कि यहाँ पे मॉडुलस फंक्शन जो होता है इसको दो तरीके से डिफाइन किया जाता है, ठीक है। तो इसके बाद आप खुद कर सकते हैं। सबसे पहले फाइव पे लिमिट चेक करना, फाइव पे लिमिट चेक करने के बाद फाइव पे Continuity चेक करना, और फाइव पे Continuity चेक करने के बाद फाइव से छोटे रियल नंबर्स लेस देन फाइव और फाइव से बड़े रियल नंबर जो मैं बी सपोज किया है उस पर चेक कर लेंगे, ठीक है। वैसे डायरेक्टली भी लिख सकते हो, जैसे मैंने आपको अभी आपको बताया था फाइव से छोटे रियल नंबर के लिए पॉलिनोमियल फंक्शन है, बहुपदीय फलन है, इसलिए कॉन्टिन्यूस है फाइव से छोटे रियल नंबर के लिए, ठीक है। <clears throat> और फाइव से बड़े रियल रियल नंबर के लिए ये भी कैसा फंक्शन है? पॉलिनोमियल फंक्शन है, बहुपदीय फलन है, इसलिए पाँच से बड़े सभी रियल नंबर के लिए क्या होगा? कॉन्टिन्यूस होगा, ठीक है। तो उसे खुद ट्राई कर लेना। आ, बाकी आ, कल करेंगे, ठीक है। और अगर कोई डाउट है, ठीक है, कुछ चीज़ समझ में नहीं आई है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, आपकी समस्या का समाधान ज़रूर किया जाएगा, ठीक है।